Welcome students. और आज आ गया हमारा लास्ट डे जिसकी हम पूरे साल से तैयारी कर रहे थे। तो सबसे पहले बेस्ट विशेस, जो भी एग्जाम देने जा रहे हैं सब अपना बेस्ट दे, कोशिश करें एग्जाम में घबराना नहीं है, जाके कंट्रोल रखना है। उसी से रिलेटेड हम आज LAST DAY TIPS आपके साथ डिस्कस करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं अपना ये last video Jamia MBA 2023 के लिए। तो सबसे पहला बिफोर द एग्जाम। तो बिफोर द एग्जाम यानी एग्जाम से पहले तक हमें क्या करना है। देखिए, सबसे पहली चीज जो है, हर एग्जाम से पहले आपको रहना है रिलैक्स। जितना आप पढ़ चुके थे वो अब पढ़ चुके हैं, अब इतना टाइम नहीं है कि हम कोई न्यू टॉपिक न्यू कोई चीज में इन्वॉल्व हों। कोशिश करिए जितना आपने पढ़ रखा है उसी को रिवाइज कर लिए। जो टॉपिक आपके इम्पोर्टेंट हैं आपके हिसाब से, जिनको आपने अच्छे से कवर किया है, जो कि आपकी स्ट्रेंथ है, तो जो रिवाइज करना है अपनी स्ट्रेंथ पे फोकस करके करिए। अब न्यू टॉपिक बिल्कुल कुछ नहीं करना है, रिलैक्स रहना है, एग्जाम सेंटर टाइम से पहुँच जाना है, बल्कि मैं तो कहूँगा बिफोर टाइम आप लेके चलिए। जो भी एग्जाम में आपके डेट टाइम मेंशन है उससे पहले पहुँचने की कोशिश करिए। अपने सारे जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो सब कैरी करिए। जो फोटोग्राफ आपको लगाना है एडमिट कार्ड पे वो सेम रखना है, उसके इंस्ट्रक्शन देख लिए, फोटो लेके आना है। कैलकुलेटर अलाउड नहीं होता है, कैलकुलेशन आपको खुद से करनी है। तो जितने भी डॉक्यूमेंट है उस सबके साथ आप रेडी रहिए। बाकी जो पेन पेंसिल आप पेन चाहिए आपको एम आर शीट के लिए वो सब अपने पास रखिए। और क्योंकि एग्ज़ाम गर्मी में हो रहा है इसका आप ध्यान रखिए, वाटर बॉटल ज़रूर कैरी करिए अपने साथ, मस्ट है। और इससे पहले जो आप खाने पीने का उसका अच्छे से ध्यान रखिए, क्योंकि जो टाइम है 2:30 टू 5:30 उसमें नींद आती है, तो ना तो आपको ज़्यादा हैवी डाइट लेनी है, ना ही कोई इतनी हल्की लेनी कि आपको एग्ज़ाम टाइम में भूख लगे। तो ये सारी चीज़ें बिफोर द एग्ज़ाम आप अपना रेडी कर लिए ताकि आप मेंटली तैयार हो जाए एग्ज़ाम देने के लिए, और फिजिकली भी अपने सारे डॉक्यूमेंट सब कुछ आपके रेडी रहने चाहिए। अब सबसे इम्पोर्टेंट, सबसे इम्पोर्टेंट जो पार्ट है वो है इन द एग्ज़ाम हॉल। तो जो आज की डेट है उसका जो टाइम है 2:30 टू 5:30। तो ये जो 3 घंटे हैं, 3 आवर्स हैं, ये उतने इम्पोर्टेंट हैं जितनी अभी तक पूरे साल आपने तैयारी की है। तो आप ये समझिए कि इसकी इम्पोर्टेंस पूरे साल जो आपने मेहनत की है उसके बराबर है। तो इस 3 घंटे आपको पूरा फुल्ली फोकस्ड एकदम रहना है।
इसीलिए मैंने कहा था कि हल्का सा खाना खा लिए, ज़्यादा हैवी भी नहीं, ताकि आप फोकस लूज ना करें। देन एक स्ट्रेटेजी आपके पास रेडी होनी चाहिए कि अगर एग्ज़ाम बहुत डिफिकल्ट आता है तब हम कैसे उसको टैकल करेंगे, इजी आ जाता है तो क्या स्ट्रेटेजी रखनी है। तो ये बिल्कुल आपको स्ट्रेटेजी क्लियर होनी चाहिए। स्ट्रेटेजी के हिसाब से ही आपको एग्जाम में अपना बेस्ट परफॉर्म करना है। तो मेरे हिसाब से अगर मैं अपनी पर्सनल ओपिनियन रखूं तो मेरे हिसाब से पेपर होना चाहिए डिफिकल्ट ही, जैसा पिछले तीन साल का वही लेवल। और इसमें से ये दो सेक्शन एल आर डी आई या वी ए आर सी, मेरे हिसाब से ये डिफिकल्ट आने जा रहा है। मतलब मेरी अपनी ओपिनियन है, कुछ भी हो सकता है, लेकिन हमें एक मेंटली रेडी रहना चाहिए बेस्ट कि हम क्या कर सकते हैं। तो जब भी डिफिकल्ट हो जाता है तो सबसे अच्छी अप्रोच है कि क्वेश्चन आपको सेलेक्ट करने हैं कि कौन से हम कर सकते हैं। तो पहला राउंड सबसे पहले काम करिए, 10 से 15 मिनट आप अपने दीजिए पेपर को रीड करने में। पेपर को चेक कर लिए कि पेजेस पूरे कंप्लीट हैं, जितने पेजेस उसमें मेंशन हैं, कोई मिसप्रिंट तो नहीं है कि पेज में किसी में प्रिंट होने से रह गया। टोटल जो क्वेश्चंस हैं वो पूरे कंप्लीट हैं, 170 क्वेश्चन पूरे आप पेपर में है। ये सब तभी के तभी आपको चेक कर लेना है, अदरवाइज आप लेट करेंगे तो फिर आपके लिए मुश्किल हो जाएगी, पेपर चेक नहीं हो, पेपर चेंज नहीं हो पाएगा। तो ये सब चीज़ें आप शुरू में ही ज़रूर देख लें। देन क्वेश्चन को देखिए क्लासीफाई करना सीखिए। जैसे ही आप 10-15 मिनट में पूरा पेपर रीड करते हैं तो आपको ओवरऑल आइडिया हो जाएगा कि हर सेक्शन किस तरीके का आया है, क्या लेवल है पेपर का। तो पेपर को रीड करते करते जो भी आपको लग रहा है इजी क्वेश्चन है उसे आप टिक मारते चलिए, यानी ये मुझे करने हैं। और साथ साथ जो बहुत डिफिकल्ट है, जो कि आपको लग रहा है कि नहीं ये तो हमने पढ़ा ही नहीं था, ये टॉपिक बिल्कुल ही स्किप कर दिया, ये बहुत क्वेश्चन ही लग रहा है कि ट्रिकी है, तो उसे डिफिकल्ट में। इन दोनों के बीच में जो रहेंगे वो रहेंगे मॉडरेट। तो ये तीन पार्ट में आपका पेपर क्लासिफाई हो जाना चाहिए शुरू के 10-15 मिनट में। अब सबसे पहला काम आप करेंगे, इजी इजी क्वेश्चन करते चलेंगे, तो हम इसे कहेंगे राउंड वन। तो राउंड वन में आपका क्या होगा, जितने भी इजी सेक्शन है आप कर लेंगे। स्टार्ट करिए, कोशिश करिए जी के जी एस से, से सेक्शन से, और सबसे लास्ट में एल आर डी आई। तो जब आपका ये राउंड वन पूरा हो गया तो तभी आप क्या करें, O M R sheet fill करना शुरू कर दें। पहले राउंड के बाद ही जितने क्वेश्चन आपसे हुए हैं उसकी ओ एम आर शीट फिल हो जानी चाहिए, ताकि लास्ट टाइम के लिए ओ एम आर शीट नहीं छोड़नी है। और ओ एम आर शीट को केयरफुली फिल करना है क्योंकि पेन से होता है, गलत कर दिया तो एक नंबर तो जो आपका सही था वो चला गया और साथ में 0.25 निगेटिव भी मिलेंगे। तो ये बहुत ध्यान से करना है। इसके बाद हम करेंगे राउंड टू। तो राउंड टू में आएगा मॉडरेट क्वेश्चंस जो हमने छोड़े थे, यानी जिसमें हमें लग रहा था कि थोड़ा टाइम लगाएंगे तो हो सकता है हो जाए, मॉडरेट आएंगे। जैसी मॉडरेट वाले सारे हमारे पूरे होंगे तो फिर अगेन क्या हो जाएगा, ओ एम आर शीट फिर। अब जब आप इतना कर चुके होंगे, अब सिर्फ लास्ट में बचेंगे आपके पास कौन से, डिफिकल्ट। तो डिफिकल्ट हमें तभी करने हैं जब लास्ट में हमारे पास टाइम बचता है, नहीं टाइम बचा कोई बात नहीं। तो लास्ट में डिफिकल्ट जब क्वेश्चन पे आते हैं तो हम अपनी अप्रोच चेंज कर लेते हैं, हम पहुंच जाते हैं एलिमिनेशन। एलिमिनेशन का मतलब है कि अगर आपके पास चार ऑप्शन है ए बी सी डी, मान लो आपको पता चल गया ना बी है ना सी है, आप इतना तो श्योर हो कि ये दो ऑप्शन तो नहीं है, तो आपको कंफ्यूजन हो रहा है ए और डी में, तो आप यहाँ पर गैस ले सकते हो। लेकिन अगर दो की जगह तीन ऑप्शन में आपको कंफ्यूजन है या चार में चार ऑप्शन नहीं आते तो कभी भी गैस नहीं लेना है। गैस तभी आप लेना जब दो ऑप्शन है। तो प्रोबेबिलिटी यही होती है कि अगर वन फोर्थ निगेटिव मार्किंग है और आपके पास दो ऑप्शन एलिमिनेट हो रहे हैं तो आप उस पर गैस ले सकते हो, तो आपको ओवरऑल पॉजिटिव मिल जाएंगे। लेकिन दो से ज्यादा पे आप नहीं ट्राई करना, फिर उसे छोड़ देना। तो ये अप्रोच से आप करिए, इजी में डिवाइड करिए, फिर मॉडरेट पे आइए, फिर टाइम बचता है तो डिफिकल्ट पे आइए, उसमें एलिमिनेशन अप्रोच की हेल्प लीजिए। इस तरीके से आपको करना है। तो ये एक अच्छी अप्रोच है, काफी काम आती है। तो इस तरीके से आप एग्जाम दीजिए, अपने आप को कूल रखिए, रिलैक्स रखिए और टाइम मैनेजमेंट बहुत ही इंपॉर्टेंट जो काम है वो है अब की बार टाइम मैनेजमेंट आपका। आपको अपना आइडिया होना चाहिए कि किस सेक्शन में क्या स्ट्रेंथ है मेरी, कितना मुझे टाइम देना है, राउंड वन में हमारा कितना टाइम चला गया, मॉडरेट वाले में आए अब कितना टाइम बच रहा है, डिफिकल्ट के लिए कितना बच रहा है। तो जो आपको आते हैं उनको अच्छे से करिए, अच्छा टाइम लीजिए, कोई ऐसा घबराने की बात नहीं, क्योंकि डिफिकल्ट में हमें पता नहीं कि हमसे हो पाएंगे भी या नहीं हो पाएंगे। तो टाइम का ज़रूर ध्यान रखिए और O M R sheet fill करने में अच्छा खासा टाइम जाता है, इसको आप ज़रा ध्यान में रखिएगा। इसके लिए अलग से आपका स्लॉट होना चाहिए आपके दिमाग में रेडी। इसके बाद फिर लास्ट टिप जो थी हमारी, तो LAST DAY TIPS में जो हमने विश किया है, अब एग्जाम हॉल के बाद अगर आपके पास रहता है कि अब लास्ट में आपके पास एग्जाम के बाद, तो ध्यान रखिए कि ये लाइफ का एक छोटा सा पार्ट है।
जब आप आगे चल के वापस देखेंगे तो आपको लगेगा कि क्यों हम इसके लिए इतना परेशान थे। हर इवेंट ऐसी होता है कि जब हम शुरू में टेंथ देते हैं तो हमें लगता है कि अरे बस यही सब कुछ है, फिर ट्वेल्थ में आते हैं तो लगता है अरे टेंथ तो कुछ भी नहीं था, ट्वेल्थ इंपॉर्टेंट है। उसके बाद कि ग्रेजुएशन में कहीं एडमिशन लेना है, अब हम पीजी एमबीए में आ गए, एमबीए के बाद जॉब में जाएंगे कि भाई अच्छी जॉब होनी चाहिए, एमबीए में क्या था। तो यही रहता है। तो इसमें इतना आपको कोई घबराने वाली बात नहीं है, आराम से कूल रखिए, एग्जाम दीजिए अच्छे से, एक स्मॉल पार्ट है। एग्जाम देने के बाद आके रिलैक्स करिए। आज का दिन तो कोई टेंशन नहीं लेनी, जो एग्जाम देना था आपने दे दिया है। और उसके बाद कल से फिर लग जाइए अगली प्लानिंग, क्योंकि कई लोगों का कल एग्जाम भी है जिन्होंने Jamia के फॉर्म भरे हैं, एमएसडब्ल्यू, एमएचआरएम, तो उन्हें तो आज से ही फिर से तैयारी शुरू कर देनी है। और कई बच्चों का एएमयू का एग्ज़ाम है जो कि अभी टेंटेटिव यही है कि ट्वेंटी एट्थ को रहेगा, लेकिन इसके चेंज होने के भी चांसेस हैं क्योंकि यूपीएससी का एग्ज़ाम है उसी दिन, सेम डे। तो लाइफ में और भी चीज़ें हैं, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, हम हैं, हमारी फैमिली है, बाकी सारी चीज़ें रहेंगी रहेंगी। तो ये एक आपका चैलेंज समझ के लीजिए, एक चैलेंज है जिसे आप में देखना है कि आप बेस्ट अपना कैसे कर सकते हैं। सो स्टूडेंट्स, यही मेरी तरफ से जो टिप्स थे वो मैंने आपके साथ शेयर किए हैं। और बेस्ट विशेज अगेन सबके लिए, अपना बेस्ट जो भी पॉसिबल है वो आप दीजिए और फिर लाइफ में आगे बढ़ जाइए। और कोई भी आप शेयर करना चाहें, अपने कोई व्यू, कोई कमेंट देना चाहें तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। आगे के लिए, रिजल्ट्स के लिए, इसके सॉल्यूशन वगैरह सबके लिए हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में जो नीचे कमेंट बॉक्स में टेलीग्राम चैनल का लिंक दे रखा है वो अपने जो फेलो स्टूडेंट है उनके साथ आप डिस्कशन कर सकते हैं। So thank you for watching Salman sir classes.